Hello students, I am Prabhdeep Singh, your political science teacher. तो स्टूडेंट्स आज हम करेंगे बहुत important topic from your class plus two political science. Topic का नाम है first general election of India. अगर हम किसी भी polity के एग्जाम्स की बात करें जहाँ पे POLITICAL SCIENCE आएगी तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और इवन अगर आप कंपटीशन एग्जाम्स की भी बात करो तो वहाँ पे भी ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है कि मोस्टली इसमें से क्वेश्चन मिलते हैं। So let's start. The first Lok Sabha was elected in the first general election, इसको फर्स्ट जनरल इलेक्शन भी बोलते हैं, of independent India, started on 25th October 1951 to continue till 21st February 1952. जो हमारी फर्स्ट लोकसभा इलेक्शन हुए थे वो 25th अक्टूबर 1951 से लेके 21st फरवरी 1952 तक हुए थे। कई बार स्टूडेंट जैसे कि आपको पता है कि आपको एमसीक्यू आने हैं तो क्वेश्चन में से एमसीक्यू क्वेश्चन में पूछ लेते हैं what is the duration, what was the duration of the Lok Sabha, first Lok Sabha election. तो आपको ऑप्शन में ये मिल सकता है 1951 to 1952, 1952 to 1953। So this one is the right answer, 51 to 52, क्योंकि आप देख सकते हो कि 51 में स्टार्ट हो गए हैं, 52 तक चल गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो टॉपिक है from the same topic second sub heading, क्या हुआ था नाइनटीन, जो 1947 से लेके 1951 तक जो India के अंदर गवर्नमेंट चली थी उसे बोलते हैं इंटीरियम गवर्नमेंट, इंटीरियम लेजिस्लेचर। ठीक है, जो किसने किसके द्वारा बनाई गई थी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा। ठीक है, इसमें जितने भी, जैसे हम कहते हैं हमारे first prime minister Jawaharlal Nehru ji थे, तो जो जवाहरलाल नेहरू जी थे वो इलेक्टेड नहीं थे, ठीक है, उनको चूज किया गया था under the interim legislature. Interim legislature उसी को ही बोलते हैं जो कि विदाउट इलेक्शन होते हैं फॉर द सम टाइम, उसके बाद इलेक्शन हो जाते हैं। तो हमारे जो 1947 से लेके 1951 तक की गवर्नमेंट थी वो इंटीरियम गवर्नमेंट थी, ठीक है, जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के द्वारा चलाई जाती थी। और बाद में 51-52 के अंदर जनरल, फर्स्ट जनरल इलेक्शन हुए कंट्री के। नेक्स्ट, हमारे यहाँ पे जैसे कि पता है आपको इलेक्शन होते हैं, उस टाइम भी 1951 में भी जो इलेक्शन हुए थे वो भी on the basis of universal adult suffrage उसी के द्वारा हुए थे। Means all the citizens who are above पहले 21 था अब 18 है, ठीक है, has right to vote. Suffrage means right to vote.
All the persons who are above 18 has right to vote. This is called as a universal adult suffrage. ठीक है, पहले ये 21 ईयर एज थी, बाद में इसको 18 किया गया। उस टाइम अगर बात करें at the time of the first general election, उस टाइम वोटिंग एज थी 21 ईयर। स्टूडेंट्स, ये सारा स्टैटिक डाटा है, ये सारा स्टैटिक डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है in your point exam point of view, क्योंकि आपको एमसीक्यू आने हैं। सो कोशिश कीजिए इसको अच्छी तरह से देखिए और साथ साथ नोट्स बनाइए, because notes are very important. At the time of examination 1 or 2 days before, that is very difficult for you to see these videos again and again, so that notes required. और अब तो काफ़ी कम टाइम रह गया to your examination, so do fast. Next is, अगर हम फर्स्ट जनरल इलेक्शन बात करें तो उस टाइम 53 पॉलिटिकल पार्टीज थी India के अंदर। फर्स्ट जनरल इलेक्शन की बात कर रहे हैं हम, जिन्होंने कंटेस्ट किया था 489 सीट्स में। जैसे स्टूडेंट्स अभी हमारे पास 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं, ठीक है, लोकसभा में। उस टाइम 489 सीट्स में अलग-अलग जगह पे खड़ी, खड़ी थी पॉलिटिकल पार्टी, और 53 पॉलिटिकल पार्टी थी। हम बात कर रहे हैं फर्स्ट जनरल इलेक्शन की, जो कब हुए थे, 1951 से लेके 52 तक। यहाँ पे हमने बात की सीट्स की, 489 सीट थी। अब हम बात करते हैं टोटल कैंडिडेट्स की, जो डिफरेंट पार्टीज थी उनको सभी कैंडिडेट को मिला के 1874 कैंडिडेट खड़े हुए थे। 1874 candidate from the various parties. Total constituencies 401 थी, जैसे अभी 543 है, उस टाइम 401 कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी। Out of a total population of 36 crore, about 17.32 crore were eligible to vote. ठीक है, जैसे उस टाइम की बात करें 1951 की, तो उस टाइम India की पॉपुलेशन थी 36 करोड़, उसमें से जो 17.3 करोड़ पीपल थे वो वोट के लिए एलिजिबल थे। जो 17.32 करोड़ पीपल थे उनमें से 45% लोगों ने, इसमें से 45% लोगों ने वोट दिया। कहाँ पे? फर्स्ट जनरल इलेक्शन में।
Indian National Congress, Indian National Congress जिसको हम आईएनसी भी कहते हैं, इन्होंने वो इलेक्शन जीते और उनको फोर टाइम्स ज़्यादा वोट मिली as compare to the second number party. जो सेकंड नंबर पार्टी थी उससे फोर टाइम्स ज़्यादा वोट मिली इंडियन नेशनल कांग्रेस को। जैसे 401 कॉन्स्टिट्यूएंसी हमने देखा है तो उसमें से 364 मिली कांग्रेस को, ठीक है। सेकंड नंबर पे थी communist party of India CPI, जिसको मिली 60%। कांग्रेस को 40%, 45% वोट्स मिली टोटल टर्न ओवर, और जितने भी लोगों ने वोट डाली उसमें से 45% सिर्फ कांग्रेस को मिली। यहाँ से पता लगता है कि कांग्रेस काफ़ी बड़ी पार्टी थी उस टाइम, ठीक है। जब इलेक्शन हुए थे स्टूडेंट्स 1951-52 में, उस टाइम उससे पहले एक मॉक इलेक्शन करवाए गए। कब करवाए गए थे? सितंबर 1951, ठीक है। अगर हम स्टार्टिंग में, जैसे कि आपको बताया है मैंने यहाँ पे, अक्टूबर में इलेक्शन स्टार्ट हुए थे, ठीक है, ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर में। तो उससे पहले अगर मॉक इलेक्शन करवाए जाएंगे, लोगों को बताया जाएगा, क्योंकि उस टाइम फर्स्ट टाइम था, किसी को भी नहीं पता था कि कैसे इलेक्शन होने हैं। इवन जिनकी ड्यूटी लगती है इलेक्शन के अंदर उनको भी नहीं पता था, ठीक है। तो उनको बताने के लिए मॉक इलेक्शन करवाए गए सितंबर 1951 के अंदर। The first election commissioner of India was Sukumar Sen. Very important question बेटा, पेपर में आने के बहुत चांसेस होते हैं इसके। Two members of Anglo Indian community community were nominated to the Lok Sabha election. दो मेंबर्स को नॉमिनेट किया गया एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से। जैसे अभी तो इसको रिमूव कर दिया गया है, ठीक है, इस साल एक दो साल पहले ही रिमूव किया गया है, उस टाइम था ये सिस्टम। तो two members Anglo Indian community से नॉमिनेट किया गया है। अभी इनको जैसे हर दस साल के बाद इनको आगे रिवाइज करना होता था, इस बार इन्होंने नहीं किया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने। The first general election ended in February, January February of 1952. First general election जो हुए थे, एंड हुआ था इसका, वो जनवरी फरवरी 1952 के अंदर एंड हो गए थे। स्टूडेंट्स अगर हम ये फर्स्ट जनरल इलेक्शन की बात करें, ये बहुत टफ था, क्योंकि आप खुद इमेजिन करके देख लीजिए, किसी को पता ही नहीं है कि क्या होता है इलेक्शन। इससे पहले ऐसा सिस्टम नहीं था India के अंदर।
ना जिसने करवाने हैं उनको भी नहीं पता था। And the main thing is that this is the highest democracy in the world at that time also. जैसे हमने बात किया मोर देन थर्टी करोड़ पीपल के इलेक्शन होने थे, ठीक है, तो इतनी बड़ी पॉपुलेशन के इलेक्शन, ठीक है, इतनी बड़ी पॉपुलेशन वर्ल्ड के अंदर किसी की भी नहीं थी, ठीक है, एक सिंगल कंट्री की। So that is was a very big challenge for India, but India ने उसको काफ़ी अच्छी तरह से किया और उसको कर पाए वो। Students, thank you. If you have any query related with this topic, you can send message and comment also. I will try to remove your query, and you can call to, uh, send message to me through WhatsApp also. My number is 9592010293. और इसके साथ ही आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि, अ, जो नेक्स्ट नोटिफिकेशंस हैं वो आपको मिल जाए, मुझे बार-बार आपको लिंक सेंड करने की कोशिश जरूरत ना पड़े। Thank you.